यहां देश का नाम क्या आप ज़रा बताइए तो देश का नाम है उसको पदलिएगा और किसी भी धरम को मानिए अपने ढंग से करिए उसके कौन रुखावट है राम हो क्रिष्णों कोई हो जिनका भी धरम करते करिये ना भाई तुसके कौन रुखावट है और कही धवगत दोगों के भी बें इंट्रफेर नहीं करना चीए तुर राष्ट बनाएंगे और बिहार से उसकी लौज लाएंगे अब उस नामकरण को न सुविकार करना चाहिए उसके बदलना चाहिए हमको तो आश्यर्ज होता है कि आजकल पता नहीं है और इस सब की प्रचार इसलिए हो रहा है कि अब वहां वाले जिस तरह से देश वर के मेडिया पर जिस तरह का वो कबजा किये तो बाते नहीं आता इसको कोई बताता है बताता है क्या है यहां देश का नाम क्या है आप देरा बताईए तो देश का नाम है उसको बदलिएगा अब आजादी की जो लड़ाई हुई अब अभी जो सब बोल रहे हैं उनका कोई जनम उस समय का था आप देरा बताईए हम लोग अभी तो जनम लेकिन हमारे पिता ने जो आजादी की लड़ाई में बहुत सक्रिये थे अब बच्पन में ही हमको बताए और बाद में एक चीज को हम लोग जाने तो आप ज़रा बताइए तो हम तो आपको इतना बार-बार कह रहे हैं कि हम लोग को सब मानते हैं रास्पिता महत्मा गांधी अपको और उनके साथ जितने लोगों ने काम किया उन सब लोगों का और उसी की आधार पर हम लोगों कर रहे हैं दिवल topics क्रड़िकर और जहां भी हम लोग लोगों से बिल रहे हैं सब लों के पीच्वे ये बात हो रही है किसी भी स्दूर्भ को मानिए अपने डंग से करिये उसमें रुखावट है जो भी अपना धरम की पुजा करें हुष पर कोई किसी पर रुखावट है नहीं लेकिन लेकिन इसापनां करना आश्चर्ज की बात है कि अब को तो आश्र लगता है कभी संभव है आप कोई कर सकता है बिहार से करें कि कोशिश करें ना राम हो कुई हो जिनके अभी धरम करते करिये ना भाई तुस्पे कौन रोकावट थे आप किसी भी धरम को मानते हैं और आप जानते हैं कि इस देश में साथ धरम है और एक तो बहुत कम है वहां बंबई में है लेकिन बाकी जगल पर जो है हिंदू, मुस्लिम, सिख, हिसाई सब लोग है और बताइए बिहार से रिलेटेड तो यहीं पर ना करके ज्यान प्राप् आइ मोग और कितने लोगा आते हैं देश के बाहर से आते हैं कहां से आते तो सब आते हैं तीधना जाता है तो कोई को भी करें और हम लोग तो सब ही लोगों के हित में बिहार में आप देख रहा है ना प Propaganda कर लिजे कोई का मंदिर हो कुछ भी हो सब में किसी को असुविधा नहीं हो और आपस में किसी तरह का भी बात नहीं हो अपने दंग से पूजा करें अपने दंग से काम करें उसमें के लोगों के भी इंटरफेर नहीं करना चाहिए यह लाउड है कोई कुछ बोल रहा है तो अपने मर्जी से बोल रहा है तो सबसे कोई वैल्यू है इसलिए अरे देश के संबिधान को भी समझना चाहिए न अदेश के संबिधान का उलंगन कोई कर रहा है तो अब आप ही को देखना चाहिए और हम तो समझते हैं कि मीडिया को एगर लिख द कि अजेते...